हाई प्रेंट स्वागत आपका एक और नई वीडियो में आज की वीडियो आप देखने वाले लावा ब्लेस और उसके साथ लावा ब्लेस प्रो की मैं करने वाला अनबॉक्सिंग बात की जाए इन दोनों फोनों की रेम कि इसमें आपको चार्ट जीवी की रहे मिलती है आप दया ऋक्रेंड देखने हैं और इसमें आप 3D के रहे मिल सकते हैं बात करते हैं दोनों फोनों की डिस्पेय की जो पॉन और शौन कोने आपका मेरे ब्लेस प्रो इसका अगर प्राइश क्यों बात करे तो आपका 1050 पानी वाल जर्ड क आप बने लेए वीडियो का एंड तर देड बात करते हैं लावा के ब्लेश फोनों की तो इसके जो फ्रेंड लुके वह नेक्स्ट का इस तरीके से से हैं उसी के साथ आपको प्रो का है लोक है वो कुछ इस्त्रीक से डिजाइन है और बात करते हैं इस फोन की कुछ highlight फीचर की तो दोनों में कुछ highlight फीचर दिये गहें बॉक्स पर आप यहाँ पर देख पा रहे हैं इसमें आपको मिलता है दोनों में सेम प्रोसेसर लगे हुए यह रहा मीडाटेक हीरियो जी थाटी सेवन ओटा को प्रोसेसर पांच एरमेश की दोनों की बैटरी है और साइट में फिंगर प्रिंट है लौड स्पीकर है 6.5 इंच की बड़ी डिस्प्ले है उपर के दोनों बॉक्सों में आपको यहां पर मिलता है फोन का IMEI नमबर दिया गया है उसी के साथ इस बॉक्स के अंदर आपको यहां पर लिखाओ वन हैंसेट, वन चार्जर, वन डाटा केबल, वन बैक कवर दिया गया है एक SIM निकालने के पेन है और इस साइट में आपको कुछ भी नहीं है अब मैं सबसे पहले open करता हूँ next phone को next phone में एक मिलता है आपको free service का card दिया गया है यहां पर आपको मिलता है back cover उसी के साथ आपको मिलता है SIM निकालने के लिए एजक्ट पेंदी गई है और इस बॉक्स के अंदर मिलता हमें हमारा डिवाइस जो कुछ इस तरीक से अभी डिवाइस को रखते हैं हमें साइट में और यहाँ पर मिलती है आपको C टाइप की डाटा केबल दी गई है और यहाँ पर मिलता आपको चार्जर डबल जैक का दिया गया है यह रहा अब बात करते हैं प्रो फोन की यहाँ पर आपको मिलता है 24 वर्स की सर्विस का कार्ड मिलता है सेम उसी तरीके से आपको यहाँ पर बेक कवर और उसके साथ से मिजैक्ट पैन और यहाँ पर मिलता है हमें हमारा डिवाइस जिसका लूप बहुत ही प्यारा दिया गया है और इंज कलर में अब भी डिवाइस को रखते है साइड में और इसमें आपको मिलती है टाइप सी की डाटा केबल दी गई फोन चार्ज करने के लिए यह रही यहांप अपको मिलता है एक चार्जर इसमें आपको सिंगल favorite दिया गया है और जो आपको नेंग्स वाला फोन नेंग्स पॉन में आपको मिलती है डबल जैक आप हैं सिंगल जैक का चार्ज आर अब सबस्याँ में बात करते हैं नेक्स फोन के लुक तो इसका जो लुक है वो इस तरीकिसर डी आएन है उसी के साथ प्रो का जो लुक है वह आपका इस तरीकिसर डी आएन है और दोनों की बज़ेट की बगर बात कि जाए तो आपका जो नेक्स्ट यह वाला फोन है यह आपका 9500 रुपके की राज़ में आता है या सेम उसी तरीके से 3.5mm एरफोन जैक, माइक होल, चार्जिंग जैक दिया गया है और स्राउंड का जैक है और यहां पर आपको मिलता है fingerprint sensor प्रो में आपको side में दिया गया है और इसमें आपको next में मिलता है back side में दोनों फोनों में 3 camera दिये गया है LED flash के साथ और यह इनके sim slot है मैं sim slot निकालके आपको दिखाता हूँ दोनों फोनों में आपको 3 slot मिलता है sim 1, sim 2 और आप एक इसमें HD card भी डाल सकते हैं 8 MP के दोनों के front camera है और फीचर की बात किजिए तो सेम फीचर उसी तरिके से यहाँ पर आपको pro में देखनों के मिलते हैं और next में same application pre-loaded है यहाँ इसमें इन दोनों फोनों में कोई भी आपको extra application यहाँ देखनों के नहीं मिलती है और बात करते हैं इसके front camera की यह इन दोनों के front camera है और बात किजिए इन दोनों फोनों की back camera की तो back camera में same feature दिये गए है front camera back camera में back camera में जैसे यहाँ पर आउन करता हूँ तो यहाँ पर आपको सबसे पहले मिलता है देखने को night mode का option दिया गए इन दोनों फोनों में उसके साथ आपको मिलता है video का option दिया गया है यहाँ पर और यहाँ पर आपको मिलता है और यहाँ पर मिलता है ब्यूटी का option दिया गया है और यहाँ पर आपको मिलता है प्रो फोन का लुक काफी अच्छा है क्योंकि इसमें एक हजार रुपय का डिफरेंट है या आपका 10,500 रुबई की रेंज में आता है अभी मैं इन दोनों फोनों के फ्रेंट बैक केमरे से कुछ पिच्चर और वीडियो रिकॉर्ड करके मैं आपको दिखाता हूं पात कीज़ें नेक्स्ट फोन के इसका जो बैक कैमरा या अपका 13 प्लस 2MP का दिया गया है उसके साथ अगर जो आपका जो प्रो अला फोन है इसके अगर कैमरे की बात किये तो आपका 50MP प्लस 2MP का कैमरा दिया गया है और इन दोनों के फ्रेंट कैमरे आपके 8MP के हैं साइट में मिलता आपको फिंगरपेंट सेंसर इसमें आपको बैक में फिंगरपेंट सेंसर दिया गया है और इसमें आपको मिलता है इसमें प्रोक्सिमिटर दोनों में सेम फीचर दिया गया है और इन दोनों फोन का जो कलर है जो आपका नेक्स फोन का जो कलर है आपको चार क फोनों की केमरें कि मैंने वी कुछ पिच्चर और वीडीयो करें और यहांपर बधर दिखाता हूं को यह का समय आप यूख घ्रणस कूरीयों कुछ कर एड कीना आँब बसे का रहा है ? और यह भी इसका back camera है, यह आपका prolla phone है, यह आपका next phone है, यह इसके front camera से video record कीुए मैंने, यह रही, यह इन दोनों phone की video record है, front camera से, और ये इनके फ्रेंड कैमरे पोर्टेट मोड है जो आप देख पा रहे हैं बैक्गरांड बलर है यहाँ पर और उसके साथ ये फ्रेंड कैमरे से नौर्मल पिच्चर मैंने कैप्चर की है ये बैक कैमरे की पिच्चर है ये भी back camera की है दोनों फोनों की ये वीडियो record है ये इस फोन का friend camera है यहाँ पर और ये भी इसका back camera है गेरा बात कर दें दोनों फोनों की Android version की तो इसका जो Android version दोनों का सेम है 12 आपका Android version यहाँ पर देखने को मिलता है और इन दोनों फोनों जो प्रसेसर लगा हुआ है वो आपका ब्लेज जो next phone है इसके अगर प्रसेसर की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर हमें देखनों के मिलता है MT6761 Helio A22 12 nanometer का प्रसेसर लगा हुआ है उसी के साथ आपका जो pro phone है इसमें आपका MediaTek MT6765B Helio G37 12 nanometer का प्रसेसर लगा हुआ है बाकियों कमेंट बाक्स में जुरू बता है आपको प्रो और नेक्स फोन में इन दोनों फोन में कौन सा फोन अच्छा लगा अगर आपको Lava Bless next और उसके साथ Lava Bless Pro की वीडियो अच्छे लगी है तो आप मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और उसके साथ मैरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपको इन दोनों फोनों का बैक्ट लोग अच्छा लगा है तो आप कमेंट बाक्स में जिलो बताइए आपको इन दोनों फोनों में कौन सा फोन अच्छा लगा थैंक्स पर वच्छिए